तो दोस्तो योटूब चैनल बनाने के लिए सबसे पहले हमारे पास एक इमेल आईडी होना बहुत जरूरी है नमस्कार दोस्तो मैं सरवेज सिंग और आपका मेरे योटूब चैनल पर स्वागत है दोस्तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं आगी भी ऐसी वीडियो लाता रहूंगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे तो चलिए बिना देरी क्यों होई वीडियो को सुरू करते हूँ दोस्तो तो आप वीडियो को टाइटल और थम्निल देखकर तो समझ ही गए होंगे कि हाज हम यहाँ पर किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं तो दोस्तो यूटूब चैनल बनाने के लिए सबसे पहले हमारे पास एक इमेल आइडि होना बहुत जरूँए और आप जानते ही होंगे कि आज कल तो सबके पास एक इमेल आइडि तो होती ही है सबके फोन में तो चलिए आपका बिना टाइम वेस्ट की हुए मैं आप ले चलता हम अपनी फोन की स्क्रीन पर तो दोस्तो सबसे पहले हमको अपना यूट्प चैनल खोलना है यूट्प खोलने के बाद हमको यहाँ पर एक किनारे में लाइब्रेरी को option पर हम पो क्लिक करना है क्लिक करने के बाद हमको ये लाश पर जो गोल कर हमाई icon दिखा करता हूँ इस icon पर क्लिक करना है तो सबसे पहले फिर आपको select करना है कि किस email से आपको channel बनाना है जैसे अगर आपके फोन पर एक या दो से जादा एक या फिर उससे अधिक email आईडी पड़ी होती है तो option देता है कि किस से हमको channel create करना है तो जैसे मेरी एक इसमें ID पड़ी हुई है और देखी यहां पर नाम मेरा दिख रहा है लेकिन उसके नीचे नो channel भी लिखके आ रहा है क्योंकि मेरा भी इस ID से कोई channel नहीं बना हुआ है तो इस ID पर हम click करेंगे तो उससे हमारा YouTube खुल जाएगा फिर उसके बाद फिर हम उसी पर click करेंगे फिर हम option आएगा हमारा सबसे पहले option आ रहा है यूर चैनल का क्लिक करेंगे तो दोस्तो यूर चैनल पर क्लिक करने के बास सीधे आप को आपका आपका क्या करत Serum का नाम पूच रहा कि आपको प्रोफाइल पूच रहा हैं और फिर create channel तो हमको सबकुछ और हमेरा नाम लिखा हूआ है चनल का नाम सब कुछ और क्रियेट चैनल के लिएक करेंगे कि यहां पर लिखके आरा चैनल क्रियेटर और आप सकते हैं कि हमारा चैनल बन चुका है सब्सक्राइब तो दोस्तों सीम इसी प्रकार से इसी प्रकार डेक्स्टॉप या फी पीसी या फी कंप्यूटर में भी चैनल बनाया जाता है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा और हां अगर आपको इमेल आईडी बनाने नहीं आता है तो कमेंट शेक्समेंट पर कमेंट जरूर करिएगा